राधे कृष्णा फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे, अच्छे रहे, स्वस्थ रहे, मस्त रहे, बहुत बहुत खुश रहे। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं पोहा, वो भी वेजिटेबल पोहा, सब्जियों वाला पोहा। और उन सब्जियों का यूज़ करेंगे जो मोस्टली लोग नाक मुँह सिकोड़ते हैं, सब्जियां नहीं पसंद आती, मैं वो सब्जियों को यूज़ करने वाली हूँ। और बहुत अच्छा पोहा बनता है, लोग सब्जियां भी बड़े शौक से खाएंगे। तो यहाँ पर हमने ले लिया है मटर और हरी प्याज। तो इतना प्याज और इतना मटर मुझे नहीं लेना है, तो इसमें से मैं थोड़ा थोड़ा सा ले लूँगी। यहाँ पर हमने कट कर लिया है अदरक और मिर्च। इसके बाद हमने दो टमाटर कट कर लिया है और इसके बाद हमने लिया हुआ है सरसों का तेल। तो मोस्टली आप सभी लोग जानते हैं कि जो खाना वगैरह है मैं सरसों के तेल में ही बनाती हूँ। यहाँ पर जीरा और मिर्च डालने के बाद इसको थोड़ा सा चला देंगे। चलाने के बाद यहाँ पर हमने ले लिया मैं जो अदरक है उसको मिला लेंगे और थोड़ा सा चला देंगे, पकने देंगे। जैसे हमारा तड़का पकता है इसमें मिला देंगे हरी प्याज, स्प्रिंकल अनियन। तो यहाँ पर हमने मिला दिया हरी प्याज। तो हरी प्याज हमने पूरी नहीं मिलाई, मैंने कहा था मुझे थोड़ी सी चाहिए तो बस थोड़ी सी हमने मिलाया हुआ है। और इसके बाद आपको बता दूं कि इस रली सब्जी जो बनती सॉरी जो पोहा बनता है बहुत अच्छा पोहा बनता है और हेल्दी भी रहता है। तो यहाँ पर हमने मिला लिया है स्प्रिंकल अनियन। और यहाँ पर ये आपको बता दूं, फ्लेम को आपको मीडियम टू हाई रखना है, क्योंकि जिस जितना इसका पानी होगा वो जल्दी से डेड हो जाए। और इसके बाद में क्योंकि हमें जो पोहे में जो क्रंचीनेस चाहिए अनियन की, वो मुझे बरकरार चाहिए, इसलिए यहाँ पर फ्लेम को लो नहीं रखेंगे, मीडियम टू हाई रखेंगे। इसके बाद डाल देंगे मटर, डाल दिया हरी मटर। तो हरी मटर का भी बहुत अच्छा स्वाद जाता है पोहे में। अगर आप इसको नहीं यूज़ करना चाहते हो तो यहाँ पर आप मूंगफली के दाने ले लें और उसको मिला सकते हैं। तो क्योंकि सब्जियाँ मोस्ट ऐसी कुछ सब्जियाँ होती हैं जिसको लोग खाने में मुंह बनाते हैं, लेकिन मेरे घर की तो फेवरेट सब्जी यहाँ पर और यहाँ पर हमने ऐड कर दिया हुआ है स्वादानुसार। तो फ्रेंड, जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हुए हैं, बेल आइकन को प्रेस करनी, जिससे कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन पहुँचे। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना और साथ साथ में अपनी राय भी हमको दे जाना कि आप ये पोहा कैसा बना था और मेरी रेसिपीज़ आपको कैसी लगती हैं। तो अपनी राय ज़रूर दें, अपनी कमेंट हमें ज़रूर छोड़ें। तो यहाँ पर ये देखिए, मटर मिलाने के बाद इसमें मिला लेंगे धनिया पाउडर। इसके बाद मिला लेंगे थोड़ा सा मिर्च पाउडर। मिर्च पाउडर हम कम ही मिलाएंगे क्योंकि बच्चों को खाना होता है। धनिया पाउडर मिला दिया। मिलाने के बाद इसको यहाँ पर फ्लेम को अभी भी हमने मीडियम रखा हुआ है और मीडियम टू हाई फ्लेम में ही बनाएंगे यहाँ पर। तो ये देखिए, हमारा जो प्याज और मटर है वो ऐसे ही है, बिल्कुल से सिंक नहीं हुई है, सिंक करना भी नहीं है। इसके बाद ऐड कर देंगे इसमें टमाटर, जो हमने दो टमाटर काटे हुए थे। और यहाँ पर आप चाहें तो नींबू का यूज़ कर सकते हैं खट्टे के लिए, थोड़ा सा पोहा थोड़ा खट्टा होता है तो अच्छा लगता है। यहाँ पर हम नींबू के जूस के बजाय ऐड करेंगे यहाँ पर टमाटर। तो टमाटर का भी बहुत अच्छा स्वाद जाता है खट्टे के लिए, उसके साथ साथ में एक अच्छा सा कलर भी मिलता है।
तो यहाँ पर जो पोहे में येलो, ग्रीन, रेड तो कलरफुल अगर जो कोई चीज़ें होती हैं ना, कुछ खाने ऐसे होते हैं कलरफुल को जिनके देखने से एक थोड़ा अट्रैक्शन बढ़ता है। तो यहाँ पर हमारी सब्जियाँ जो हो गई थी रेडी हो गई थी। तो हमें थोड़ी सी सब्जियाँ ज़्यादा लगी तो हमने निकाल लिया हुआ था। मुझे लगा कि थोड़ी सी ज़्यादा हो रही है तो हमने थोड़ा कम कर लिया था। आप भी कम कर लीजिए, किसी अदर उसमें यूज़ कर लीजिए, या आप नेक्स्ट अगले दिन पोहा बनाए तो यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने पोहा को अच्छे से भिगो के वॉश करके रख दिया था। यहाँ पर पोहा देखें तो पोहा भी फ्रेंड्स बिल्कुल खिला खिला बना हुआ था। और रियली पोहा भी हमारे घर में बहुत पसंद आता है, सभी को बहुत पसंद है और कुहू का तो फेवरेट है, उसको बहुत पसंद है। तो यहाँ पर ये देख लीजिए, तो पोहा हमारा बनकर रेडी हो गया है। तो फ्रेंड्स बताइएगा पोहा कैसा लगा, अपने कमेंट ज़रूर करिएगा। तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करिएगा। और इसके बाद लास्ट में धनिया पत्ता से आप गार्निशिंग गार्निशिंग करिए। इसके बाद जो खुशबू आती है धनिया की, बहुत अच्छी आती है। तो जो पोहा लवर्स हैं वो मुझे ज़रूर कमेंट करें और अपनी राय ज़रूर दें। तो अपना ख्याल रखें, अपनी फैमिली का ख्याल रखें। Love you, take care.